हेलो फ्रेंड मेडिकल ट्यूबर में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों तो आज मेरे वीडियो लेके आया हूँ फूड एन नुट्रिशन्स मल्टिपल च्वाइस कोश्चन साथ में इसके एंसर भी फ्रेंड्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो आज का जो मेरा वीडियो है फ्रेंड्स वह साइंस से रिलेटेड जितने भी स्टुडेंट्स हैं सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो चाहिए वह हैं इस्टापनस को या कोई भी मेडिकल एक्जाम्स के लिए तो फ्रेंड्स फूड और नुट् सबस्ट है एक सबस्टेंट्स नीडली निडेट्स वाइए बोडी फॉर्ड इनर्जी रिप्यार एंड मेंट्रिनेंस इस कॉल्ड ए एंसर दे ए नुट्रिन्स अर्थात एक सबस्टेंस जिसकी जोरत होती है बोडी की बिर्दी विकास उर्जा और उसका मरमत के लिए इन फूड एकसेट्स मतलब जो पोसड होते हैं उसमें सारे पाया जाते हैं सिवाय तो इसका एंसर है प्लाज्मा next a diet high is the saturated fats can be linked to find which of the following तो friends जो high diets वाले जो high diets saturated होते हैं fats वाले जो high fat diet करते हैं उनको का problem हो सकता है तो उसको है cardiovascular disease होने के chances होते हैं next है amylase in saliva we gain the break bone of carbohydrates in two रथा जो amylase होता है saliva में amylase जो पाया जाता है we gain to break bone जो carbohydrates होता है उसको किस में तोड़ता है तो वा simple sugar so sugar पे change करता है next question number five your body needs vitamins and minerals because हमारे सरीर को vitamins और minerals की जरूवत होती है क्योंकि they withdraw heat from the body अर्थात हुआ body से जो heat होती है गर्मी होती है उसको withdraw या दूर करते हैं और साथ में जो electrolytes होते हैं वो हमारे क्रिया सरीर की क्रिया को सुचार रूप से चलाने में मदद करते हैं next question number six food passes through the stomach directly by तो जो food होता है वो stomach मासा के बाद किसमें डाइट ली जाता है तो small intestine इसका answer friends छोटी आत में जाती है next question number seven about half of your diet should be made of answer है grain and vegetables अर्थात जो आपके डाइट होते हैं उसके जो आधे पार्ट से हाफ पार्ट से वो क्या चीज़ का होने चाहिए तो grains and vegetables होने चाहिए next question number eight in pH indicates that the solutions are substance is answer is the natural अर्था जो pH seven है वो क्या दरसाता है कि आपका जो solution हो वो किस प्रकार का है तो यह natural प्रकार का होता है next question number nine an adult heavy worker mal requires calories per day अर्था जो एक adult ब्यास्क मनुस से होता है जो कारे करने वाले स्रमिक या मजदूर के डेगरीज का होता है उसे per day कितने calories चाहिए तो यहां 3800 अर्था 3800 calories चाहिए उसको per days next question which of the following household equipment is the time and energy saving device अर्था ऐसा कौन सा घर पे इस्थित उपकरण होता है जो energy और energy के साथ समय कभी पच्छत करता है तो इसका answer है pressure cooker next questions which is not essential in a balanced diet normally तो answer is the tea जो balance diet के अंतरगत टी नहीं आएगा इसके लाब fruits और वेजिटेबल सलाथ एंड पॉलसेस यह सारे balance diets के अंतरगत आते हैं सिवाय टी अर्था चाहिए नेस्ट कोस्चन नमबर 12 starch is the type of starch किसके प्रकार है तो फ्रेंट्स एंसर होता है कार्बो हाड्रेट्स के प्रकार होते हैं starch next questions to manufacturer mayonnaise and quantity of oil is banded with a smaller amount of the water and egg योक टू फ्रो में इसका एंसर आएगा oil in proteins emulsions next questions the fat soluble vitamins आल अर्थत जो fat वसा में घुलनसिल विटामिन होते हैं उसके प्रकार कौन से है तो इसका एंसर नमबर D आ जाएगा friends A D E N के वसा में होते हैं बाकी B N C जो होते हैं वो जल में घुलनसिल होते हैं तो next question number 15 friends 15 और 16 17 18 का एंसर आप लोगों को देना है तो देखता हूं कितने सारे लोग यह 4 questions का एंसर देंगे तो question number 15 है at C altitudes pure water freeze adds option number A है 0 Fahrenheit 10 Centigrades 32 Centigrades यह 32 Fahrenheit next question number 16 a complex protein molecule that stimulates R speeds of a specific chemical reactions without being used up itself is called a a substrates b an enzyme c a myelagium and d a phlegelum question number 17 the purpose for using a living agent such as the baking soda or baking powder is the cake and cooking is to provide a source of answer is the a sodium dioxide b carbon carbon monoxide c sodium monoxide and d carbon dioxide question number 18 lemon juice which is the acidics would have a approximate pH of अर्था जो lemon juice होता है निबू का जो juice होता है वह acidic या अमली होता है वह उसका जो approximate pH मान होता हुआ कितना होता है friends तो यह चारों का answer आप मेरे को नीचे description box पे मैं इसका answer बाद में डालूँगा और आप मेरे को comments box में comments करके इसका answer ज़रूबता है और friends मेरे channel को subscribe करें चैनल का नाम है medical tuber अगर दोस्तों मेरे अगर आप instagram में follow करना चाहते हैं तो अगर आप पीडियाप इसका चाहते हैं तो ट्रिकर एटुजेट सर्च कर लिजिकर टेलीग्राम पर वहां इसका सारा पीडियाप उसमें uploaded है मेरे वीडियो के सारे पीडियाप फाइल तो फ्रेंड्स मिलेंगे ने वीडियो के साथ तब तक लिए जय हिंधानेवाद जय भारत